सास्त्रों में शर्क जन्माश्टमी ब्रत को ब्रत राज कहा गया है भविस्ट पुराण के अमसार जिन घरों में जन्माश्टमी का ब्रत किया जाता है वहाँ पे अकाल ब्रत्यों, गर्बबात, दुर्भा, गितता कलेश जैसी आदी समस्या नहीं होती है जर्माश्टमी का ब्रत करने वाला व्यत्ती सभी सुखों को भोग कर अंत्वी गोलोग को वास करता है नमस्कार दोस्तों, मैं पुनापांडे, आप सभी लोगों का शक्ति कुन चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत करती हूं भगवान सुरे क्रश्ण सभी के दुलारे और सभी के प्यारे हैं क्योंकि किसी घर में ये अपने युगल सरूप में अर्थात राधा क्रश्ण के रूप में पूझे जाते हैं तो किसी घर में अपने बाल सो रूप में अर्थाथ लटू गोपाल के रूप में पूजे जाते हैं और किसी के घर में ये ठाकुर के रूप में बिद्धमान है अर्थाथ कहने का ताथ पर है कि हर घर में ये बिद्धमान है और हर घर में इनका राज है हर किसी के आराध्य है ये, क्योंकि हर घर में ये किसी ने किसी रूप में विद्दमान है अपने आराध्य का जनमोदसा मनाना बहुत ही सभागे की बात होती है भगवान श्री कृष्ण का जनमोदसा मनाने से एक आनंद और एक खुशी की प्राप्ति होती है और इसके साथी साथ भगवान श्री कृष्ण की उपासना करने से व्यक्ति के जीवन में चल रही सभी समस्याओं का अंत होता है भगवान श्री कृष्ण की जन मुद्सव को कई नामों से बुलाया जाता है जैसे श्रीकृष्ण जन्माश्टमी, गोगुलाश्टमी, श्रीकृष्ण जैन्ती और श्री जैन्ती के नामों से भी जाना जाता है स्रीमत भागवत्व और भविश्व पुराण के अनसार भगवान श्रीकृष्ण का जन्म भादो मा के कृष्णपक्ष की अश्टमी तिथी को बुधवार के दिन रहुनी नच्छतर में चंद्रमा जिसमें ब्रिश्रासी में भोचर कर रहा था उसमें निसीत काल में अर्थात मध्यरात्री के समय में हुआ था इसे के आधार पर प्रतेग वर्ष भादो मा के कृष्णपक्ष की अश्टमी तिथी को यह जर्माश्मी का पर्व मनाया जाता है लेकिन हर साल जादमा के कृश्ण पक्ष की अश्टमी तीथियों को सारे ऐसे ही इए योग प्राप्त हों, यह सम्हों coordinated होता है उससे भी बहुत ज़्यादा मोटिविशन मिलता है आगे अच्छे शे वीडियोज बनाने के लिए तो आप प्लीज अगर चैनल को मेरे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये होंगे तो इसको सब्सक्राइब कर लीजेगा और लोडिफिकेशन का बिल जरू आउन कीजे का ताकि मेरे जो आगे के वीडियो आए उसका अपडेट आपको मिलता रहे तो चलिए सुरू करते हैं आगे का वीडियो आईए चांदते हैं कि 2023 में जन्माश्मी का परू कब मनाये जा रहा है भादमा के कृष्णपक्ष के अश्मी तीथी का प्रारम कब हो रहा है अश्मी तीथी का समापन कब हो रहा है रोडिन चत्र का प्रारम कब हो रहा है और पुजा कमोट कब से कब तक है 6 सितंबर दिन बुद्रवार की दो भार में 3 बच के 37 मिनट से अस्टमी तीथी का प्रारम हो रहा है और 7 सितंबर दिन गुरुवार को दो भार में अर्था साम हो जा रहा है 4 बच के 14 मिनट पे अस्टमी तीथी का समापन हो रहा है और रोडी नचत्र का जो प्रारम हो रहा है वो 6 सितंबर दिन बुद्वार की शुबह में ही 9 बच के 20 मिनट पे हो रहा है और रोडी नचत्र का समापन जो हो रहा है वो 7 सितंबर दिन बुद्वार की सुबह में 10 बच के 25 मिनट पे हो रहा है तो ये थी अश्रुतिती की जानकारी और रिच्छत्र की जानकारी अब जानते हैं कि यह पर्व मनाया कब जा रहा है हर साल की तरह इस साल भी जन्मास्टमी का पर्वत दो दिन मनाया जा रहा है कुछ जगहों पर यह पर्वत 6 सितंबर दिन बुद्धवार को मनाया जा रहा ह और कुछ जगहों पर यह परव साथ सितंबर दिन गुरुवार को मनाया जा रहा है समाने ग्रहस्त जन, जो समाने ग्रहस्त के लोग है वो 6 सितंबर को जन्माश्मी का परव मना रहा है लेकिन इस कौन जैसी संस्ता जो है जो भगवान श्रीकृष्ण की बहुत बड़े प्रचारत है वो 7 सितंबर दिन गुरुवार को जन्माश्मी का परव मना रहा है दोनों ही दिन बहुत ही स्ट्रेश्ट है जन्माश्मी का परव और बहुत ही उत्तम है आप दोनों में से किसी एक का चुनाओ आप करके किसी भी एक दिन आप ब्रच कर सकते हैं आगे मैं आपको 6 सितंबर और 7 सितंबर की दिन कौन-कौन सी योग बन रहे हैं कौन-कौन से उस दिन मुहुर्थ है और कौन-कौन से नच्छत्रों का संयोग प्राफ्त हो रहा है उसकी जानकारी में आपको दे रहे हूं ताकि उनको आप देखके आप चुनाव कर सके कि किस दिन आप ब्रत करना चाहते हैं क्योंकि आप ब्रत का जोसी दिन है बहुत ही श्ट्रेश्ट और बहुत ही उत्तम है छेंसितम्बर को हर्षड योगह है और इस दिन वार है वो जो पुद्ध्वार है इस दिन रोढ़ी नच्छत्र प्रावर्म होने से पहले कृतिका नच्छत्र है उसके पशहत पूरे दिन और पुरी रात में रोऊध्य नच्छत्र है इस दिन आपका चंद्रमा जो है वो ब्रिशवरासी में है और पूरे दिन सर्वार्थ सिंथी योग है इस दिन रजवयोग का संयोग भी हमें प्राप्त हो रहा है तो इस प्रकार छे सितंबर का जो जन्मास्टमी का पर्व है वो अधिविसस्ट होने वाला है निर्ड़ सिंथों के अनुसार अगर भादो मां के कृष्ण पक्ष के अश्टमी तीथी को अर्ध रात्री में अश्टमी तीथी का संयोग प्राप्त हो और रोने नचत्र का संयोग भी प्राप्त हो तो उस दिन श्रक्रिश जन्मास्टमी का पर्व मनाना चाहिए और इस दि सब्सक्राइब कर दो जाएगा और इस दिन वार जो है आपका गुरुवार है और इस दिन जो पुजा कमपोर्थ है वो रात्री में एठाथ मिशीज काल में रात्री में 11 के 33 मिनट से लेके रात्री में 12 के 19 मिनट तक है आईए जानते हैं कि जन्माश्ट में ब्रत का पारण हमें किस प्रकार करना चाहिए क्योंकि जन्माश्ट में ब्रत के पारण को लेके भी अलग अलग विचार और अलग अलग मत है कुछ जगहों पे जन्माश्ट पुरे 24 घंटा का ब्रत करते हैं । ब्रत करते हैं। और वियात्व memory कि आपकाव साम्त्राइन आप ब्रत करते हैं। में से किसी एक नियम को अपना के प्रक्का पारण कर सकते हैं भगवांश्रे कृष्णी की कृपाद दिश्टी हम सभी पर बनी रहे और 2030 की जो जन्माश्ट में हम सभी के लिए बहुत ही कल्यानकारी और बहुत ही शुबकारी हो यहीं मंगल कामना है मिलते हैं अगले वीडिय क्लिगा नमस्कार